हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मौसमी मिनी पार्क से और उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं अपना Coconut Shel Planter को लेके जो डाउट्स आपके मन में है वो क्लियर करने की कोशिश करूँगी। हालांकि ये प्लांटर आप सभी ने बहुत पसंद किए हो और आज भी मुझे इस प्लांटर पे ढेरों सारे कमेंट्स मिल रहे हैं, लेकिन मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि आपके मन में जो डाउट्स है वो मैं क्लियर कर दूँ। पहला तो ये, ये छोटे-छोटे प्लांटर पे जो कुछ प्लांट्स आप लगाएंगे वो ज़्यादा नहीं ग्रो हो पाएंगे। तो इसके बारे में मैं बोल दूँ, ये जो छोटे-छोटे प्लांटर है इस पे क्या उम्मीद और रख सकते हैं हम सब। जैसे हैंगिंग बास्केट पे या फिर कोई भी प्लांटर पे प्लांट्स ग्रो होते हैं उतना तो नहीं हो पाएंगे, लेकिन जितना होंगे काफ़ी अच्छा होंगे और काफ़ी खूबसूरत होंगे। और एक डाउट था कि जो नारियल लगे हुए होते हैं शेल पे, उसकी वजह से ये जो प्लांटर है इस पे फंगस की अटैक आएंगे और प्लांट्स भी गल जाएंगे। तो देख ही सकते हो कोई भी फंगस की नामो निशान नहीं है। और ये वाली प्लांटर मैं पहली बार आप सभी को दिखाया था और ये दूसरा बार जब कुछ दिन पहले मैं ये करके दिखाया। तो मुझे अभी दिखाने में तकलीफ़ हो रही है, लेकिन आप सभी ने समझ गए होंगे कि जो फंगस वाली बात है वो बेबुनियाद है। तो मैं जूम करके दिखाती हूँ। ये है इम्पेशेंस प्लांट की जो प्लांटर, देख ही सकते हो कोई भी फंगस कुछ भी नहीं है। जो नारियल होते हैं वो कुछ दिनों के बाद डिकम्पोस्ट होके मिट्टी के साथ घुल जाते हैं। तो इस पे कौन-कौन सी प्लांट्स हम सब लगा सकते हैं। तो जो प्लांट्स हम सब हैंगिंग बास्केट्स के लिए सोचते हैं तो वो प्लांट्स आप इजीली ये प्लांटर पे लगा सकते हो। तो बेफिक्र होके ये प्लांटर को आप अपना सकते हो और आपकी गार्डन की खूबसूरती बढ़ा सकते हो। मैं तो काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ ये प्लांटर को लेके, इतना कि मैं <laughs> ये जो एक तारा है वो चालीस रुपए में ख़रीदी है प्लांट्स लगाने के लिए। <laughs> तो मुझे उम्मीद है आपकी डाउट्स क्लियर हो गई है। तो ओके, बाय, टाटा।